Audio Jungle.
इस PDF का पासवर्ड इस वीडियो के अंत में दिया गया है तथा ये डिस्क्रिप्शन में दिए गए telegram group और WhatsApp Channel में मिलेंगी, जिसे आप इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके ज्वाइन कर सकते हैं।
एक, वर्धा योजना, वर्धा स्कीम, परिचय। वर्धा योजना 1937 में महात्मा गांधी द्वारा प्रस्तावित एक शिक्षा सुधार योजना थी। इसका उद्देश्य भारत में प्राइमरी शिक्षा को भारतीय परिवेश के अनुकूल बनाना और स्वदेशी शिक्षा प्रणाली की स्थापना करना था। इसे बुनियादी शिक्षा योजना के रूप में भी जाना जाता है। मुख्य बिंदु, शिक्षा का माध्यम मातृभाषा होनी चाहिए। छात्रों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए हस्तशिल्प, कृषि और अन्य व्यावहारिक कामों को शिक्षा में शामिल करना। शिक्षा का उद्देश्य केवल ज्ञान देना नहीं, बल्कि नैतिक और सामाजिक मूल्यों का विकास करना था। इस योजना के अंतर्गत शिक्षा को जीवनोपयोगी और सस्ती बनाने की कोशिश की गई। वर्धा योजना ने शिक्षा को आत्मनिर्भरता और रचनात्मकता से जोड़ने का प्रयास किया। महत्व, वर्धा योजना ने भारत में प्राथमिक शिक्षा को व्यापक रूप से प्रभावित किया और भारतीय समाज में शिक्षा के प्रति एक नए दृष्टिकोण का विकास किया। दो, सार्जेंट योजना, सार्जेंट प्लान, परिचय। 1944 में ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रस्तुत सार्जेंट योजना का उद्देश्य भारत में एक व्यापक और दीर्घकालिक शिक्षा सुधार लाना था। इसे जॉन सार्जेंट की अध्यक्षता में एक समिति द्वारा तैयार किया गया था। मुख्य बिंदु, शिक्षा का सार्वभौमिकरण। 40 वर्षों के भीतर पूरे भारत में प्राथमिक शिक्षा को सभी के लिए अनिवार्य और मुफ्त बनाने का लक्ष्य था। प्रारंभिक शिक्षा 6 से 11 वर्ष की आयु तक के बच्चों के लिए अनिवार्य प्राथमिक शिक्षा का प्रस्ताव किया गया। उच्च शिक्षा उच्च शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए विश्वविद्यालयों की संख्या बढ़ाने की सिफारिश की गई। तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा योजना में व्यावसायिक और तकनीकी शिक्षा को बढ़ावा देने का भी प्रावधान किया गया। महिला शिक्षा, महिलाओं के लिए विशेष शिक्षा का ध्यान रखा गया ताकि समाज में महिलाओं की स्थिति सुधारी जा सके। महत्व, हालांकि इस योजना को भारत की स्वतंत्रता से पहले लागू नहीं किया जा सका, लेकिन इसने भारत में शिक्षा नीति के विकास पर गहरा प्रभाव डाला। तीन, भारत में समाचार पत्रों का विकास परिचय। भारत में समाचार पत्रों का विकास 18वीं सदी में अंग्रेजों के शासन के दौरान हुआ। प्रारंभिक समाचार पत्र ब्रिटिश प्रशासनिक और व्यावसायिक जरूरतों को पूरा करने के उद्देश्य से निकाले गए थे, लेकिन धीरे-धीरे इन्होंने भारतीय समाज और स्वतंत्रता संग्राम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। प्रमुख समाचार पत्र हिकीज गजट 1780 उदास स्माइली भारत का पहला समाचार पत्र जेम्स ऑगस्टस हिकी द्वारा कोलकाता में प्रकाशित हुआ। यह पत्र अंग्रेजों की आलोचना करने के लिए जाना जाता था। बंगाल गजट यह पहला भारतीय स्वामित्व वाला समाचार पत्र था जिसे 1816 में गंगाधर भट्टाचार्य ने प्रकाशित किया। समाचार सुधावर्षण और बंबई समाचार 19वीं सदी में मराठी और गुजराती भाषाओं में समाचार पत्रों का प्रकाशन हुआ, जो स्थानीय भाषा में जागरूकता फैलाने का काम करते थे। स्वतंत्रता संग्राम में भूमिका। समाचार पत्रों ने ब्रिटिश शासन के खिलाफ जनमत तैयार किया और स्वतंत्रता संग्राम के दौरान राष्ट्रीय नेताओं के विचारों को जनता तक पहुंचाने का माध्यम बने। तिलक, गांधी, नेहरू जैसे नेताओं ने अपने पत्रों के माध्यम से लोगों को संगठित किया। केसरी और मराठा जैसे समाचार पत्र लोकमान्य तिलक द्वारा प्रकाशित किए गए, जिन्होंने राष्ट्रवादी विचारधारा को बढ़ावा दिया। गांधी जी का समाचार पत्र यंग इंडिया और हरिजन भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का एक प्रमुख स्रोत था। चार, उत्तर मुगल काल, पोस्ट मुगल पीरियड, परिचय। औरंगजेब की मृत्यु 1707 के बाद मुगल साम्राज्य का पतन शुरू हो गया, जिसे उत्तर मुगल काल कहा जाता है। यह काल भारत में प्रांतीय राज्यों के उदय और केंद्रीय सत्ता के कमजोर होने का था। प्रमुख घटनाएं, मुगल बादशाह कमजोर हो गए और उनके राज्यपालों ने स्वतंत्रता प्राप्त करनी शुरू की। बंगाल, अवध, हैदराबाद जैसे प्रांत स्वतंत्र हो गए। मराठों ने मुगल सत्ता को कमजोर कर दिया और दिल्ली पर भी आक्रमण किया। नादिर शाह और अहमद शाह अब्दाली के हमलों ने मुगल साम्राज्य को और कमजोर कर दिया। महत्व, इस काल में मुगल साम्राज्य केवल नाममात्र की सत्ता बनकर रह गया और भारत में मराठा, सिख और अन्य प्रांतीय राज्यों का उदय हुआ। पाँच। नादिर शाह का हमला, नादिर शाह इन्वेजन, परिचय। नादिर शाह, फारस, ईरान का राजा, एक हज़ार सात सौ उनतालीस में भारत पर हमला किया। इस आक्रमण ने मुगल साम्राज्य की कमजोर स्थिति को उजागर किया और दिल्ली की संपत्ति को लूटने में उसकी भूमिका महत्वपूर्ण थी। कारण, फारस के राजा नादिर शाह को भारत की अपार धन संपदा का पता चला था और वह इसे हासिल करने के लिए उत्सुक था। मुगल शासन की आंतरिक कमजोरियों और राजनीतिक अस्थिरता का लाभ उठाकर उसने आक्रमण किया। प्रमुख घटनाएं, नादिर शाह ने करनाल के युद्ध में मुगल सेना को हराया और दिल्ली में प्रवेश किया। दिल्ली में उसने भारी लूटपाट की और कोहिनूर हीरा तथा मयूर सिंहासन भी फारस ले गया। दिल्ली में हुए इस हमले में हजारों लोगों का नरसंहार हुआ। परिणाम, नादिर शाह के हमले ने मुगल साम्राज्य की रही सही ताकत को खत्म कर दिया। इस हमले के बाद मुगल साम्राज्य पूरी तरह से राजनीतिक और आर्थिक रूप से कमजोर हो गया। छह। प्रांतीय राज्यों का उदय परिचय। औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य का नियंत्रण कमजोर हो गया और प्रांतीय राज्यों ने अपनी स्वतंत्रता घोषित करनी शुरू कर दी। ये राज्य मुगल सत्ता से अलग होकर स्वतंत्र शासकों के रूप में उभरे। छह दशमलव एक कर्नाटक। कर्नाटक दक्षिण भारत का एक महत्वपूर्ण प्रांत था। मुगल सत्ता के पतन के बाद यह राज्य स्वतंत्र हो गया। यहाँ के नवाबों ने ब्रिटिश और फ्रांसीसी शक्तियों के साथ संबंध बनाए। कर्नाटक युद्धों ने ब्रिटिश और फ्रांसीसी शक्तियों के बीच भारत में संघर्ष को बढ़ावा दिया। छह दशमलव दो हैदराबाद। हैदराबाद राज्य की स्थापना निजामुल मुल्क आसफ जाह ने 1724 में की थी। यह राज्य भारत में सबसे धनी और शक्तिशाली राज्यों में से एक था। निजाम ने मुगल सम्राट की नाममात्र की अधीनता स्वीकार की, लेकिन व्यावहारिक रूप से स्वतंत्र राज्य के रूप में शासन किया। छह दशमलव तीन बंगाल। बंगाल प्रांत ने 18वीं सदी में स्वतंत्रता प्राप्त की। बंगाल के नवाबों ने मुगल सम्राट से स्वतंत्र रूप से शासन किया। बंगाल का अंतिम नवाब सिराजुद्दौला था, जिसे प्लासी के युद्ध एक हज़ार सात सौ सत्तावन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने हराया। सात। टीपू सुल्तान। टीपू सुल्तान परिचय। टीपू सुल्तान सत्रह सौ इक्यावन से सत्रह सौ निन्यानवे मैसूर राज्य के शासक थे और हैदर अली के पुत्र थे। उन्हें मैसूर का शेर कहा जाता है और वे अंग्रेजों के खिलाफ उनके संघर्ष के लिए प्रसिद्ध थे। प्रमुख बिंदु, टीपू सुल्तान ने अंग्रेजों के खिलाफ चार आंग्ल मैसूर युद्ध लड़े। उन्होंने अपनी सेना में कई आधुनिक सुधार किए और फ्रांस के साथ संबंध स्थापित किए। टीपू सुल्तान ने भारतीय राज्यों के बीच एक संघ बनाने का प्रयास किया ताकि अंग्रेजों का विरोध किया जा सके। मृत्यु 1799 में श्रीरंगपट्टनम की लड़ाई में टीपू सुल्तान की मृत्यु हो गई और मैसूर पर ब्रिटिश नियंत्रण स्थापित हो गया। आठ।
सिख राज्य, सिख एम्पायर, परिचय। सिख राज्य की स्थापना 18वीं सदी में महाराजा रणजीत सिंह ने की थी। यह राज्य पंजाब, कश्मीर और सिंधु क्षेत्र में फैला हुआ था। प्रमुख बिंदु, रणजीत सिंह ने सिखों को संगठित कर एक मजबूत सिख साम्राज्य की स्थापना की और अंग्रेजों के साथ एक समझौता करके पंजाब क्षेत्र में अपनी स्थिति को मजबूत किया। प्रमुख विशेषताएं, रणजीत सिंह का शासन। महाराजा रणजीत सिंह 1801 से अठारह ने पंजाब में सिख साम्राज्य की स्थापना की। उनकी सेना बहुत ही सुसंगठित और मजबूत थी। उन्होंने आधुनिक युद्धकला और रणनीति को अपनाया, जिससे उनकी सेना अंग्रेजों के लिए एक चुनौती बन गई। अंग्रेजों से संधि। रणजीत सिंह ने अंग्रेजों के साथ अमृतसर की संधि 1809 पर हस्ताक्षर किए, जिसमें तय हुआ कि अंग्रेज सिख राज्य की सीमाओं का उल्लंघन नहीं करेंगे। इस संधि से सिख राज्य की संप्रभुता की सुरक्षा हुई। धार्मिक सहिष्णुता। रणजीत सिंह ने अपने शासनकाल में सभी धर्मों के लोगों के प्रति सहिष्णुता दिखाई। उन्होंने हिंदुओं, मुसलमानों और सिखों को समान अवसर दिए और उनके अधिकारों का सम्मान किया। पतन। रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद सिख साम्राज्य कमजोर हो गया। 1845 से 46 में अंग्रेजों के साथ पहले आंग्ल सिख युद्ध के बाद अंग्रेजों ने पंजाब पर आक्रमण किया और एक हज़ार आठ सौ उनचास में दूसरे आंग्ल सिख युद्ध के बाद पंजाब को ब्रिटिश साम्राज्य में मिला लिया गया। नौ। मराठा राज्य, मराठा एम्पायर, परिचय। मराठा साम्राज्य सत्रहवीं और अठारहवीं शताब्दी में भारत के सबसे शक्तिशाली राज्यों में से एक था। इसकी स्थापना छत्रपति शिवाजी महाराज ने की थी और यह मुगल साम्राज्य के पतन के बाद भारत के अधिकांश हिस्सों पर नियंत्रण करने लगा। प्रमुख बिंदु, शिवाजी महाराज। शिवाजी ने मराठा साम्राज्य की नींव रखी और मुगल साम्राज्य के खिलाफ संघर्ष किया। उन्होंने गुरिल्ला युद्धकला का उपयोग किया और मराठा सेना को सशक्त बनाया। पेशवा शासन। शिवाजी की मृत्यु के बाद मराठा साम्राज्य का नेतृत्व पेशवाओं के हाथों में चला गया। पेशवा बाजीराव ने मराठा साम्राज्य को भारत के अधिकांश हिस्सों में फैलाया। आंग्ल मराठा युद्ध। मराठाओं और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के बीच तीन आंग्ल मराठा युद्ध लड़े गए। पहले दो युद्धों में मराठाओं की स्थिति मजबूत थी, लेकिन तीसरे आंग्ल मराठा युद्ध 1817 से 1818 में अंग्रेजों ने मराठाओं को पराजित कर दिया। पतन। तीसरे युद्ध के बाद मराठा साम्राज्य का अंत हो गया और अंग्रेजों ने भारत के अधिकांश हिस्सों पर नियंत्रण प्राप्त कर लिया। निष्कर्ष। वर्धा और सार्जेंट योजनाओं ने भारत में शिक्षा प्रणाली के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। वहीं समाचार पत्रों का विकास भारत में जागरूकता फैलाने और स्वतंत्रता संग्राम को गति देने में अहम था। उत्तर मुगल काल में मुगल साम्राज्य का पतन हुआ और प्रांतीय राज्यों का उदय हुआ, जिसमें कर्नाटक, हैदराबाद, बंगाल, टीपू सुल्तान, सिख और मराठा राज्य शामिल थे।
नादिर शाह का हमला और अंग्रेजों से प्रांतीय राज्यों की पराजय ने भारत की राजनीतिक स्थिति को और जटिल बना दिया, जिससे अंततः ब्रिटिश सत्ता का उदय हुआ। मराठा साम्राज्य की वंशानुगतता की शुरुआत छत्रपति शिवाजी महाराज से होती है, जिन्होंने 1674 में मराठा साम्राज्य की स्थापना की। शिवाजी महाराज ने मुगल और अन्य पड़ोसी राज्यों के खिलाफ सफलतापूर्वक संघर्ष किया और एक सशक्त मराठा राज्य का निर्माण किया। उनके बाद उनके पुत्र संभाजी महाराज 1681 से सोलह ने सत्ता संभाली, लेकिन मुगल सम्राट औरंगजेब से संघर्ष के दौरान उनकी हत्या हो गई। संभाजी के बाद उनके छोटे भाई राजाराम महाराज एक हज़ार छह सौ नवासी से 1700 ने मराठा साम्राज्य का नेतृत्व किया। राजाराम के समय में मुगलों के खिलाफ संघर्ष जारी रहा। राजाराम की मृत्यु के बाद उनकी पत्नी ताराबाई ने अपने नाबालिग पुत्र शिवाजी द्वितीय के नाम पर मराठा साम्राज्य का नेतृत्व किया और मुगलों के खिलाफ लड़ाई लड़ी। 1714 में शिवाजी महाराज के पोते शाहू महाराज ने मराठा सत्ता संभाली। शाहू महाराज के समय में पेशवाओं की शक्ति बढ़ी और मराठा साम्राज्य का विस्तार हुआ। 1818 में तीसरे आंग्ल मराठा युद्ध के बाद अंग्रेजों ने मराठा साम्राज्य को पराजित कर दिया, जिसके साथ मराठा साम्राज्य का पतन हुआ।